नमस्कार दोस्तों, निफ्टी और चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको समझाया गया था कि 19,619 पे डाउनसाइड मूवमेंट के पक्के चांसेस दिख रहे हैं, तो वो आई भी आया और आपको अच्छा खासा प्रॉफिट दे के भी गया। नीचे की ओर 100 EMA के डिप पे कहा था कि अपवर्ड मूवमेंट आएगी, तो अपवर्ड मूवमेंट आई और 619.16 तक की एग्जैक्टली गई और वहाँ से जैसे जैसे एग्जैक्टली बताया था वैसे वैसे ही एग्जैक्टली हुआ। तो इस तरह सब कुछ हम एक दिन पहले ही आपको बता देते हैं कि क्या क्या हो सकता है, क्या क्या संभावनाएं हैं। अब आते हैं रुपये पर। रुपये पर जैसे कि आपको बताया कि 82.24, 82.31 डाउनसाइड मूवमेंट के चांसेस रहेंगे और ऊपर की ओर जब 83.42 के ऊपर ही अपवर्ड मूवमेंट इसमें रुपये में बनेगा। अब वैसे ज़्यादातर रुपये के मजबूत होने के चांसेस ज़्यादा बने हुए हैं क्योंकि डॉलर इंडेक्स धीरे धीरे 103, 102.9 के आसपास मंडरा रहा है। तो आप इस एरिया में ही डाउनसाइड मूवमेंट को एक्सेप्ट कीजिए और इसमें 82.9194 के आसपास ही अपवर्ड मूवमेंट आपको दिख सकता है। यहाँ से अपवर्ड मूवमेंट और यहाँ से डाउनसाइड मूवमेंट, मतलब एक रेंज बाउंड रुपया अभी चल रहा है। तो आइए कुछ स्टॉक देखते हैं जो चार्ट पर स्ट्रॉन्ग है। ये सिर्फ आपको ये दिखाया जा रहा है कि कौन से चार्ट आपको स्टडी करने हैं। बाय सेल रिकमेंडेशन कोई नहीं है इसमें, आपने अपने आप फैसले लेने हैं। इसने देखिए GMR infra ने फ्लैग पे काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट दिया है, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे चार्ट। ऊपर जो फिबोनाची रिट्रेसमेंट से मैंने लेवल निकाले हैं वो 55, 57, 58। नीचे अडानी पोर्ट मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, ये मैंने कल भी बताया था, आज फिर बता रहा हूँ कि अडानी पोर्ट के काफ़ी पॉजिटिविटी दिख रही है चार्ट के अंदर और अडानी पोर्ट लॉन्ग टर्म के लिए भी काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। तो 884, 915 और 988, मतलब अडानी स्टॉक्स में फिर से एक बड़ी रैली आपको देखने को मिल सकती है। तो आइए अब हम आते हैं finnifty के चार्ट पर। देखिए finnifty में जो अगर हम ऑप्शन चेन देखें तो उसमें 19,600 पे एक अच्छी खासी कॉल राइटिंग और इसमें आपको दिखाते हैं, ये देखिए 19,600 पे अच्छी खासी कॉल राइटिंग, जहाँ पे मैंने समझाया भी है कि वहाँ से डाउन साइड मूवमेंट आएगी। 1,31,099 मतलब 1,32,000 के आसपास आपको कॉल राइटर नज़र आएगा और नीचे की ओर 19,500 पे अच्छी खासी पुट राइटिंग, मतलब 500 से 600 के बीच एक रेंज finnifty में भी फंसी हुई है। अब आते हैं हम finnifty के चार्ट पर। देखिए finnifty में भी क्या हो रहा है, ये देखिए ध्यान से। finnifty में भी निफ्टी बैंक निफ्टी की तरह 100 EMA और इसके बीच में दूरी कम हो रही है, ये काफ़ी अच्छा साइन है। मैं 3-3 MA DMA स्पोर्टें इकट्ठी हो रही हैं, तो 19,470 से लेकर 527 का एरिया सारा ही अपवर्ड मूवमेंट के लिए आप प्ले कर सकते हैं, ठीक है। ऊपर की ओर 612 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, आज तीसरा दिन हो गया इस पे रेजिस्टेंस प्ले होते हुए, और डाउन साइड मूवमेंट आपको यहाँ से दिख सकता है। और कहाँ तक? 19,542 तक, 554। यहाँ से डाउन साइड मूवमेंट ज़्यादा एक्सेप्ट मत करना, क्योंकि मार्केट अब पॉजिटिविटी ज़्यादा है, लगातार ग्रीन कैंडल्स बना रहा है और पॉजिटिव पॉजिटिव मार्केट हो रही है। तो अब मार्केट के अपवर्ड मूवमेंट के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है और डाउन साइड मूवमेंट के चांसेस काफ़ी कम है। अब जो नीचे की सपोर्ट्स हैं वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती जा रही हैं। इसमें अब आपने करना क्या है, देखिए जैसे ही ये 643 का एरिया finnifty क्रॉस करेगा, क्योंकि इस 612 620 जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है, जैसे ही उसके ऊपर निकलेगा और 643 के ऊपर 5-5 मिनट की 3 कैंडल क्लोज होगी, तो यहाँ से आप अपवर्ड मूवमेंट प्ले कर सकते हैं। और नीचे की ओर यही जो 19,600 612 जो रेजिस्टेंस का काम कर रहा था स्टॉक मार्केट के रूल के अकॉर्डिंग, अब ये 600 612 सपोर्ट का काम करेगा। और जिसमें रूल्स कौन से रूल हैं जो चार्ट पे मैंने समझाए हुए हैं काफ़ी, कि कोई भी चीज़ रेजिस्टेंस हो बाद में सपोर्ट का काम करती है जब वो नीचे आ जाती है, तो ये एक अच्छे सपोर्ट का काम करेगा। और 600 का आप स्टॉप लॉस भी रख सकते हो। ऊपर 19,710 25 पर ये यहाँ पे एक और नई प्रॉब्लम है 10 MA जिसकी मुंडी ऐसे है, तो ये डाउन साइड मूवमेंट यहाँ से आप एक प्ले कर सकते हैं, पर ये छोटा सा डाउन साइड मूवमेंट होगा। इस पे कारण क्या है कि 700 पे कॉल राइटर भी है काफ़ी अच्छा खासा, और उसके साथ साथ 10 MA भी आ जाएगा, तो दो दो चीज़ों की वजह से 19,730 के स्टॉप लॉस के साथ डाउन साइड मूवमेंट को प्ले किया जा सकता है। पर वो ज़्यादा बड़ा मूवमेंट नहीं होगा, वो ज़्यादा से ज़्यादा 612 तक ही आपको देखने को मिलेगा, ज़्यादा बड़ा मूवमेंट आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि 600 पे फिर काफ़ी ज़्यादा पुट राइटर भी आ चुका होगा, तो फिर वो सपोर्ट का काम करना शुरू कर देगा। फिर उसके बाद अगर 790 तक भी खिसकता है तो यहाँ पर भी मेरी यही राय है कि डाउन साइड मूवमेंट की ओर ज़्यादा ध्यान देना बजाय कि अपर मूवमेंट। यहाँ पे कोई अपर मूवमेंट मत लेना, ये एक नो ट्रेड जोन होगा। और 790, 800, 812 और 19,825 के स्टॉप लॉस के साथ आप डाउन साइड मूवमेंट को प्ले कर सकते हैं। और वो कहाँ तक जाएगा? 10 MA। फिर 10 MA एक सपोर्ट का काम करेगा, वरना नहीं। तो ये था finnifty का ट्रेड सेटअप। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।